आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपके लेकर आई हूं बिलकुल मार्केट जैसी बहुत ही फ्रौती और टेस्टी कोल कॉफी की रेसिपी जैसे हम जैसे बीटर में बनाते हैं उसी तरह से कॉफी बनाकर ट्यार करेंगे फिचली इसे बनाना हम शुरू करते हैं सबसे पहले हम ले लेते हैं पर एक टेबल स्पून चीनी एक टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे कॉफी पाउडर अब इसमें हम थोड़ा सा गुन-गुना पानी डाल देंगे अगर आपके पास हैंड बीटर है तो यह काम बहुत ही फटा-फट से हो जाएगा लेकर हम हातों से करेंगे मतलब स्पून से या फिर जो हैंड विसकर होता है उससे तो इसे हमें कंटेन्यू बिना रुके 15 मेट अच्छी तरह से फेटते रहना है एक दम यह फ्लोथी और इसका जो टेंपरेचर देखें आप कप में बहुत ही कम है अब यह बहुत जादा हो जाएग यह देखें यह हैंड विसकर से इस तरह से आप इसको जैसे फेटते हैं बहुत ही क्रीमी इसका टेक्चर बन जाएगा और इसे बनने के बाद आप इसे फ्रिजर में स्टोर करके भी रख सकते हैं यह देखें आप इसका वैल्यूम कितना ज्यादा बढ़ गया है यह कितनी और एकदम क्रीमी टेक्चर की बन चुकी है असा लगते यह बहुत ही क्रीम से बनी हुई है तो हमारी जो कॉफी है फ्लॉती वाली वो तैयार हो चुकी है इस तरह से भरकर आप इसे एयर टायट कंटेनर में रख करके और फ्रीजर में छोड़ दें और जब आपको इसे पी किसी भी कप में डाल सकते हैं तो आप इससे यह अभी तो मैं कोल्ड कॉफी बना रही हूं आप इससे नॉर्मल कॉफी भी बना सकते हैं मार्केट वाली एक टबल स्पून डाल दिया है अब हम इसमें जाल देंगे कुछ आइस क्यूब आप चाहें तो यह मिक्सी में भी बना सकते हैं लेकिन इस तरह से बनाने से इसका टेस्क बहुत ही अच्छा आता है बिल्कुल जैसे मार्केट में मिलता है काफी कॉशनी मिलती है मार्केट में इस तरह की कॉफीया तो आप भी घर पे बना सकते हैं अब हमने इसमें बिल्क ठंडा दूद डाल दिया है, आइस क्यूब डाल दिये हैं, आप चाहें तो इसमें आइस क्रीम मगेर भी डाल के इसको और भी टेस्टी बना सकते हैं, थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए हम उसके उपर कॉफी पाउडर स्प्रिंकलर कर देंगे, और थोड़ा सा दूद हम थोड चाहें तब अपने मन पसंद कोल कॉफी बना कर पी सकते हैं, थो लिजे बनकर त्यार है, हम सभी की बहुत ही टेस्टी फेवरिट कोल कॉफी, आप इस तरीके से अपने घर पर जिरूर बनाएगा, रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक सर सब्सक्राइब करना ना भूले, फ् थैंक यू, थैंक्स वर वाचिंग, वे लेकिन प्रेस करना ना भूले,